व्यूअर्स, आज हम आपको एक गार्डनिंग का एक जादुई तरीका बता रहे हैं, वो भी छत पर, जिस, जिससे गार्डनिंग की दुनिया में इनकलाब आ जाएगा। वो लोग भी गार्डनिंग करेंगे जिनकी छतें टपकती हैं और कमज़ोर हैं। बहुत ही सिंपल तरीका है, हम आपको बताते हैं। बहुत ही सिंपल तरीका यह है कि आप मिट्टी की जगह कुछ ऐसा मटेरियल यूज़ करें जो बहुत हल्का हो और आपके आसपास ही बहुत आसानी से मिल जाए और बहुत ही सस्ता और टिकाऊ। ना कंपोस्टिंग करने की ज़रूरत है, ना कुछ अलग से मिलाने की ज़रूरत है। जो मिट्टी आपके पास है सिर्फ वही आप इसमें मिलाएं और ये बहुत काफ़ी है। और वो है ये, आप देख सकते हैं, ये है लकड़ी का बुरादा जो हमारे नए घर में काम हो रहा था लकड़ी का, तो हमने उसको कलेक्ट कर लिया है। वैसे ये आपके आसपास भी मिल जाएगा और हम इसको लौट रहे हैं। इसके लिए आपको कुछ भी करने की ज़रूरत है, हमने इसके अंदर कपड़ा रख दिया है ताकि इसका गंदगी बाहर ना आए और फर्श ख़राब ना हो। इसको हम पॉट में वन थर्ड तक भर लेंगे। बस अब हमने इसको भर लिया है, आप देख सकते हैं। और हमें इसमें अरिका पाम लगाना है। इसकी मिट्टी को सही करो हाथ से, बस। अब ये अरिका पाम जो है निकाल के इसमें रख दो। ये है हमारा अरिका पाम जो कि बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। आप देख सकते हैं ये कितना लंबा है और कितना खूबसूरत है। अब आप देख सकते हैं यह लग गया है तकरीबन। अब हम इसमें कुछ नहीं करेंगे, सिर्फ जो बक-, मिट्टी बाकी बची है वो डाल देंगे। जो सारी बा-, बाकी बची हुई मिट्टी है वो हम डाल देंगे। बस हिला देना इसको, पॉट को हिला दो, छोड़ दो, चारों तरफ फैला दो इसको। तो जनाब ये हमारा पॉट जो है ये फिक्स हो गया है, लेकिन इसके साथ साथ हम अभी अभी इसमें और, अ, बुरादा भी डालेंगे। डालना, सीधा कर लेना इसको, सीधा कर लो पेड़ को।
ये हमारा एक बहुत ही खूबसूरत पॉट तैयार हो गया है और हम छतों पे गार्डनिंग करने वालों को ख़ास तौर से हमें ये परेशानी रहती है कि हम पॉट को कैसे उठाएँ। अब ये काफ़ी भारी पॉट हो गया है, ज़रा उठाना है इसको, हिला के देखना। देखिए ये कितना हल्के से आसानी से उठ गया। और जबकि हम मिट्टी से भरा हुआ जब पॉट उठाएँगे तो वो हमें मेरे ख़्याल में तो दो आदमी मिलकर ही उठा सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि ये ये शीशे का जार है, शीशे का पॉट है और ये जब हम इसको उठाएँगे तो बहुत भारी हो जाएगा, इधर से उधर, इधर से उधर ले जाने में परेशानी होती है। और ख़ास तौर से जब जाड़ा पड़ता है तो हमें अपने पेड़ों को इधर से उधर करने के लिए, इंडोर से आउटडोर रखने के लिए ज़रूरत पड़ती है। तो हमें बहुत ही आसानी हो जाती है कि हम इसको बहुत आसानी से एक ही आदमी उठा लेता है। और बहुत आसानी से इसकी जड़ों का भी फैलाव होता है, क्योंकि इस, इसके अंदर पानी की कैपेसिटी बहुत है, होल्डिंग, पानी होल्डिंग कैपेसिटी बहुत है इसके अंदर। जब हम पानी डालेंगे तो पानी जो है वो इसको, इस, ये एब्ज़ॉर्ब कर लेगा पानी और हम बहुत दिनों तक पानी नहीं डालेंगे तो भी हमारा पेड़ ख़राब नहीं होगा। पानी डालने की विधि मैं आपको बताती हूँ, ज़रा इसको रोकना, रोक दो। जब हम इसमें पानी डालेंगे तो हम एक जगह पानी नहीं डालेंगे, बल्कि घुमा घुमा के चारों तरफ पानी डालेंगे पाइप से। ये तो मैंने आपको दिखाने के लिए बता रही हूँ, क्योंकि जब हम एक जगह पानी डालेंगे तो ये एक ही जगह का गीला होगा और नीचे तक जड़ों तक नहीं पहुँच पाएगा। हम जब पानी डालेंगे तो घुमा घुमा के डालेंगे, चारों तरफ डालेंगे। हम इसको पूरी तरह से भर देंगे पहले टाइम में, और जब ये पूरी तरह से पानी नीचे निकलने लगेगा तब हम इसको छोड़ देंगे। पानी डालने का तरीका यही है। और इसके अलावा बहुत सी आसानियाँ हैं, और बहुत सी आसानी ये हैं। खोलो, खुला हुआ नहीं है। और बहुत सी आसानियाँ ये हैं कि हम जाड़ों में इसमें सिर्फ पंद्रह दिन में एक बार पानी डालेंगे, और हो सकता है इससे भी ज़्यादा लंबा पीरियड तक ये खुश्क ना हो। और इसके अलावा गर्मियों में हम दो बार पानी डालते हैं तो उसमें हमें एक बार से काम चल जाएगा। लेकिन सबसे ख़ास बात यह है कि हमें इसको देखना पड़ेगा कि हम, हमारा ये पॉट जो है सूखा है कि गीला है।
तो जनाब, ये आसानी है, इससे ज़्यादा क्या आसानी होगी कि आपको पानी कम डालना पड़े और पॉट हल्का हो, जहाँ भी आपको ज़रूरत हो आप इसको आसानी से मूव कर सकते हो। इससे ज़्यादा क्या आसानी होगी। और मिट्टी भारी होती है, आपकी छतों के ऊपर बहुत ज़्यादा लोड पड़ता है, इससे आप बच जाएंगे। तो ये है आज का वीडियो, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। मेरे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।